हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो नमस्कार जय हिंद। आज का टॉपिक है उत्सर्जन तंत्र, excretory system. उत्सर्जन तंत्र के अंतर्गत जो भी उत्सर्जित पदार्थ हैं उनको शरीर से बाहर करने की प्रक्रिया को बारे में पढ़ेंगे, यानी कि नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर त्यागना ही उत्सर्जन कहलाता है। नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ कौन कौन से होते हैं अभी देखते हैं। जैसे नाइट्रोजन युक्त पदार्थ जैसे प्रोटीन्स, अमीनो अम्ल इत्यादि से जो भी नाइट्रोजन युक्त पदार्थ बनते हैं, नाइट्रोजनी भाग अमीनो समूह को यकृत द्वारा अलग कर लिया जाता है। यकृत क्या करता है, इन पदार्थों से, यानी कि नाइट्रोजन युक्त जो भी पदार्थ होते हैं जैसे प्रोटीन्स हो गए, अमीनो अम्ल हो गए इत्यादि, जो नाइट्रोजन युक्त पदार्थ होते हैं उनसे यकृत जो है नाइट्रोजनी भाग इन पदार्थों से नाइट्रोजनी भाग यानी कि अमीनो समूह को अलग कर देता है। और अमीनो समूह को अलग कौन करता है, ये यकृत करता है। और अमीनो समूह को अलग करना ही एमिनीकरण कहलाता है। एमिनी मतलब अमीनो समूह, करण मतलब करना, यानी कि अमीनो समूह को अलग करना एमिनीकरण कहलाता है। अब इन नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थों को किडनी के द्वारा उत्सर्जित कर दिया जाता है। कैसे उत्सर्जित किया जाता है आगे देखते हैं। उत्सर्जित पदार्थों के आधार पर ही जीवों को मुख्यतः तीन भागों में बांटा जाता है, एक अमोनोटेलिक, एक यूरियोटेलिक और एक यूरोकोटेलिक। अमोनो नाम है अमोनो, अमोनो मतलब जो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, यूरियो मतलब जो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, और यूरोको मतलब यूरिक को आया है, यूरोको यहाँ यूरियो है मतलब यूरिया का उत्सर्जन होता है, यहाँ यूरोको यानी कि यूरिक अम्ल का उत्सर्जन होता है। तो ऐसे पदार्थ, ऐसे जीव जो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं वो अमोनोटेलिक कहलाते हैं, जो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं यूरियोटेलिक कहलाते हैं, और जो यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं उन्हें यूरिकोटेलिक कहते हैं। यूरियोटेलिक और यूरिकोटेलिक अलग अलग है, ध्यान देंगे। तो इस प्रकार से तीन भागों में बांटा जा सकता है, अमोनोटेलिक, यूरियोटेलिक और यूरिकोटेलिक। इस प्रकार से देखिए, सबसे विषाक्त होता है अमोनिया। अमोनिया सबसे जहरीला होता है, सबसे विषाक्त होता है, और सबसे कम विषाक्त होता है यूरिक अम्ल। इन तीनों में अमोनिया, यूरिया और यूरिक अम्ल में सबसे विषाक्त होता है अमोनिया और सबसे कम विषाक्त होता है यूरिक अम्ल। जिस प्रकार से जिस प्रकार से लड़कियां तीन प्रकार की होती हैं, एक ऐसी जो बहुत ज़्यादा भाव खाती हैं, बिल्कुल पटती नहीं है, बहुत ज़्यादा भाव खाती हैं, हद से ज़्यादा भाव खाती हैं, बिल्कुल जहरीली प्रकार की होती हैं, तो सबसे ज़्यादा जहरीली होती हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा भाव खाने वाली होती हैं, वो अमोनोटेलिक में उन्हें रख सकते हैं। एक ऐसी होती हैं जो भाव खाती हैं, ठीक ठाक भाव खाती हैं, बहुत ज़्यादा भी नहीं भाव खाती हैं, बहुत कम भी नहीं, ठीक ठाक काम पर खा लेती हैं भाव, यानी कि अगर कोशिश करें तो पड़ जाती हैं, तो उन्हें यूरिकोटेलिक में वर्गीकृत कर सकते हैं। और एक ऐसा टाइप होता है जो बहुत कम भाव खाती हैं, यानी कि बहुत कम, लगभग नहीं के बराबर, थोड़ा सा केवल कोशिश करने पर आ जाती हैं, यानी कि यूरिकोटेलिक के अंतर्गत इन्हें रखते हैं। तो इसी प्रकार से जीव को भी तीन वर्ग वर्गों में बांटा सकते हैं। अमोनोटोलिक जिनसे अमोनिया का उत्सर्जन होता है, यूरियोटेलिक जिनसे यूरिया का उत्सर्जन होता है, और यूरिकोटेलिक जिनसे यूरिक अम्ल का उत्सर्जन होता है। इन तीनों में सबसे विषाक्त है अमोनिया और सबसे कम विषाक्त है यूरिक अम्ल। अब देखते हैं अमोनोटेलिक कौन कौन से होते हैं। अमोनोटेलिक अमोनिया उत्सर्जन के लिए सर्वाधिक जल की आवश्यकता होती है। अमोनिया के लिए अमोनिया अमोनिया उत्सर्जन के लिए सर्वाधिक जल की आवश्यकता होती है, इसलिए अमोनोटेलिक प्रकार के जो जीव हैं वो जल में रहते हैं। तो आप ये भी कह सकते हैं, इसका उल्टा ये भी कह सकते हैं कि जो जल जीव जो जीव जल में रहते हैं वो ज़्यादा संभावना है अमोनोटेलिक होंगे, यानी कि वो अमोनिया का उत्सर्जन करेंगे, क्योंकि अमोनिया जल में विलीन भी होता है, अमोनिया जल में घुल भी जाता है, बहुत ज़्यादा विषाक्त होता है, और जब बहुत ज़्यादा विषाक्त होता है इसलिए इसे जल की आवश्यकता पड़ती है। जैसे अमीबा, अमीबा, पैरामीशियम, ये छोटे छोटे जीव हैं, स्पंज, ये सब जल में रहते हैं, और जल में रहते हैं तो जल ज़्यादा जल इनके पास है तो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। नाइडेरिया, अस्थिल मछलियाँ, टैडपोल, ये मेढक का लार्वा जो होता है उसी को टैडपोल बोलते हैं, टैडपोल। पूंछ वाले उभयचर, कुछ उभयचर, उभयचर तो सामान्य उभयचर तो जल जल से बाहर रहते हैं, स्थल पर रहते हैं, लेकिन कुछ उभयचर जैसे पूंछ वाले उभयचर होते हैं जो जल में ही रहते हैं, जैसे सेलामेंडर। सेलामेंडर जिस प्रकार से छिपकली होती है, बड़ी छिपकली एक, उसी प्रकार के भी होता है, बिस्खोपड़ा जैसे होता है ये, बस इसके शरीर पे काले काले धब्बे होते हैं, ये अधिकांशतः जल में रहता है। तो कुछ पूंछ वाले उभयचर जो जल में रहते हैं, एस्केरिस और केंचुआ, इन दोनों को थोड़ा ध्यान देंगे, अभी इस इन दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे क्या है। एस्केरिस, केंचुआ और मगरमच्छ, ये यानी कि जो जल में रहते हैं वो उनके पास जल की उपलब्धता है, कमी नहीं है, और जब जल की उपलब्धता है तो सब सर्वाधिक विषाक्त पदार्थ यानी कि अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। यूरिकोटेलिक कौन है? ये यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। ऐसे जीव जिनके पास सर्वाधिक जल तो नहीं है, बहुत हमेशा जल में तो नहीं रहते हैं, लेकिन जल की उपलब्धता काफी मात्रा में है, वो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। यूरिया उत्सर्जन के लिए अपेक्षाकृत कम जल की आवश्यकता होती है। स्तनधारी, स्तनधारी, स्तनधारी जो है, जिसे मनुष्य भी आता है स्तनधारी में, गाय, बकरी, भैंस, गाय, भेड़, बकरी, भैंस इत्यादि सब आते हैं। तो स्तनधारी, इन्हें जल की आवश्यकता होती है, जल में हमेशा नहीं रहते हैं, लेकिन जल की आवश्यकता तो हदी होती है, रोज जल पीते हैं, दिन भर में दो बार तीन बार जल पीते हैं कम से कम। तो यदि कि बहुत जल आवश्यक जल की आवश्यकता इन्हें होती है, लेकिन हमेशा नहीं होती है, हमेशा जल में नहीं रहते हैं, तो इसलिए ये किस में आते हैं? यूरियोटेलिक में, यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। उभयचर, उभयचर, उभय मतलब दोनों, चर मतलब विचरण करना, यानी कि जल और स्थल दोनों जगह जहाँ विचरण करते हैं, जो दोनों जगह रहते हैं, जल में भी रहते हैं, स्थल में भी रहते हैं, उन्हें उभयचर कहते हैं। आप जानते हैं इस बात को। तो उभयचर ये हमेशा जल में नहीं रहते हैं, इसलिए अमोनिया का उत्सर्जन नहीं करते हैं, लेकिन कभी जल में भी रहते हैं, कभी थल में भी रहते हैं, यानी कि जल की उपलब्धता है, ठीक ठाक है, ये यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। इस प्रकार से जलीय सरीसृप, ऐसे सरीसृप जो जल में रहते हैं, जलीय सरीसृप सरीसृप कहलाते हैं, जैसे कछुआ, घड़ियाल। और ये कछुआ घड़ियाल जो है जल से बाहर भी रहते हैं, इसीलिए कछुआ को और घड़ियाल को उभयचर की श्रेणी में भी रखा गया। जंतु वर्गीकरण के, में, के चैप्टर में हम बताए थे इस बात को। तो जलीय सरीसृप जो हैं जैसे कछुआ, घड़ियाल इत्यादि जो जल में रहते हैं, स्थल में रहते हैं, तो हमेशा जल में नहीं रहते हैं, लेकिन स्थल में भी रहते हैं, तो जल की मात्रा उनके पास ठीक ठाक है, तो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। उपास्थिल मछलियाँ, देखिए अस्थिल मछलियाँ जो है, अस्थिल मछलियाँ ये अमोनोटेलिक होती हैं, अमोनिया का उत्सर्जन करती हैं, और उपास्थिल मछलियाँ जो है यूरियोटेलिक होती हैं, यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। इस पर ध्यान देंगे आप। अस्थि और उपास्थि क्या होता है, इस बात को स्केलेटल सिस्टम में पढ़ चुके हैं, जानते हैं। एस्केरेसिस और केंचुआ, अभी यहाँ भी आया था एस्केरेसिस और केंचुआ, दोनों एक ही प्रकार का होता है, अभी फिगर दिखाएंगे दोनों का। एस्केरिस और केंचुआ ये दोनों जो है यूरियोटेल यूरियोटेलिक हैं, यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। ये अमोनोटेलिक भी है, अमोनिया का भी उत्सर्जन करते हैं, और शार्क भी यूरियोटेलिक होता है। और एस्केरिस और केंचुआ ये जो है दोहरे उत्सर्जी जीव हैं। अभी देखिए दोनों का फिगर दिखा देते हैं। ये है एस्केरिसिस जो आंतों में पाया जाता है, कभी कभी रोग उत्पन्न करता है। ये केंचुआ है जो जमीन में रहता है, यानी किसान का जिगरी दोस्त है, किसान किसान का यात्रा मित्र है ये। तो ये दोनों एक ही प्रकार के होते हैं देखने में। तो एस्केरिस और केंचुआ देखने से आपको ये लगेगा इनका पता ही नहीं चलता है किधर मुंह है और किधर क्या है, देखने से नहीं पता चलता है किधर मुंह, तो इसलिए हम और चलते भी दोनों दोनों साइड से हैं, इधर से भी चलते हैं इधर से भी चलते हैं, तो इसलिए इन इन्हें दो मुहा बोल सकते हैं। बोलते हैं ना ये दो मुहा है, इधर भी बात कर रहा है उधर भी बात के बाद दोनों की तरह की बात कर रहे हैं, दो मुहा है, तो इन्हें दो मुहा बोल सकते हैं। दो मुहा का मतलब कि ये दोहरे उत्सर्जी जीव हैं। दोहरे उत्सर्जी जीव कैसे? क्योंकि जल की अधिकता होने पर अमोनोटेलिक बन जाते हैं और जल की कमी होने पर यूरियोटेलिक बन जाते हैं। अमोनोटेलिक का मतलब अगर जल की अधिकता है, पर्याप्त मात्रा में काफ़ी जल है इनके पास, तो उस समय अमोनोटेलिक बन जाते हैं, यानी कि अमोनिया का उत्सर्जन करने लगते हैं। और जल की पर्याप्त मात्रा नहीं, कम जल की मात्रा है, तो उस समय यूरियोटेलिक बन जाते हैं, यानी कि यूरिया का उत्सर्जन कर, करने लगते हैं। इसलिए इन्हें दोहरी उत्सर्जी जीव कहते हैं, दो मुहा बोलते हैं, एस्करिस और केंचुआ को। यूरिकोटेलिक क्या है? जो यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं और सबसे कम विषाक्त यूरिक अम्ल ही होता है।
यूरिक अम्ल के उत्सर्जन हेतु बहुत ही कम जल की आवश्यकता होती है, जहां जल की बिल्कुल बहुत कम मात्रा होती है। जैसे पक्षी हो गए, पक्षी क्या करते हैं, आठ दस दिनों पे एक बार जल पीते हैं, हमेशा थोड़े उनको जल मिलता है, आठ दिन पर दस दिन पर एक बार जल पीते हैं, यानी कि जल की मात्रा उनके पास बहुत कम है। और जब जल की मात्रा बहुत कम है तो ये कौन सा क्या उत्सर्जन करेंगे, यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करेंगे। पक्षी वर्ग के जंतु यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं। कीट, कीट को हमेशा जल तो मिलता नहीं है, ये जो कीट पतंगे होते हैं उन्हें हमेशा जल नहीं मिलता है ना, मिट्टी में दबे रहते हैं, कहीं कहीं दबे रहते हैं, कहीं दबे रहते हैं, तो उन्हें हमेशा जल की आवश्यकता नहीं नहीं पड़ती, हमेशा जल नहीं मिलता है, तो उनके पास कम जल होता है, कम बहुत कम होता है, तो ये यूरिक टेलिक, यूरिकोटेलिक होते हैं, यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं। सरीसृप भी इसी प्रकार के हैं, जैसे छिपकली, छिपकली हो गई या सर्प हो गया, अब इन्हें भी हमेशा जल नहीं मिलता है, तो हमेशा जल नहीं मिलता है तो बहुत कम जल इनके पास होता है, तो यूरिकोटेलिक बन जाते हैं, ये यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करने लगते हैं। उसी प्रकार से स्थलीय, जिस प्रकार से एक जलीय घोंघा होता है, जल में जो घोंघा होता है कैल्शियम कार्बोनेट के खेल में खोल में बंद होता है जीव, जो मोलस्का संघ के अंतर्गत आता है, जंतु वर्गीकरण में पढ़े थे वहां दिखाए भी थे, तो वो जो है अमोनोटेलिक होता है, अमोनिया में आता है। लेकिन उसी प्रकार के एक जल स्थल पर भी रहने वाला होता है जिसको जल की आवश्यकता नहीं पड़ती है, सेम टू सेम वैसा नहीं होता, अलग प्रकार का होता है, तो स्थलीय घोंघा उसे बोलते हैं। स्थलीय घोंघा जो है यूरिकोटेलिक होगा, यानी कि यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करेगा। अब तक आप समझ गए होंगे इन तीनों के में अंतर क्या है। हमने बताया जी उत्सर्जी पदार्थ के आधार पर जंतुओं को मुख्यतः तीन वर्गों में बांटा जाता है, लेकिन कुछ और भी हैं, लेकिन मुख्यतः वही तीन है। एक और दो और देख लीजिए, अमोनोटेलिक, अमीनोटेलिक, वो अमोनोटेलिक था जो, और जो अमोनिया का उत्सर्जन करता था, यह अमीनोटेलिक। इसका पदा उत्सर्जित पदार्थ है अमोनो अम्ल, अमीनो अम्ल, उसका उत्सर्जित पदार्थ अमोनिया था, इसका अमीनो अम्ल। जैसे इकाइनोडर्मेटा और मोलस्का, मोलस्का और इकाइनोडर्मेटा, मोलस्का उसी को हमने बताया जो घोंघा होता है वो मोलस्का के अंतर्गत आता है। उसी प्रकार के और जीव मोलस्का। इकाइनोडर्मेटा जिनके शरीर पर कांटे लगे रहते हैं, जंतु वर्गीकरण में इन बातों को हम लोग देख चुके हैं। गुआनोटेलिक एक होता है, इनका उत्सर्जित पदार्थ है ग्वानिन, नाम पर ही है तो गुआनोटेलिक ग्वानिन है। एग्जाम्पल के लिए मकड़ियाँ, स्पाइडर्स, स्पाइडर्स गुआनोटेलिल हो, टेनिल होती है। समुद्री मछलियाँ जैसे सीगुल, सीगुल एक समुद्री मछली है, तो ये इनके उत्सर्जी पदार्थ अर्थात मल में यूरिक अम्ल अत्यधिक मात्रा में होती है। यूरिक अम्ल, इसके मल को ग्वानो बोलते हैं, यूरिक अम्ल।
और यूरिक अम्ल अभी बताया हमने सबसे कम, कम विषाक्त होता है ना, सबसे अधिक विषाक्त अमोनिया होता है। तो यूरिक अम्ल उत्सर्जन करता है कौन? सीगुल, यानी कि समुद्री मछली है, समुद्री पक्षी है। इसके मल को ग्वानो बोलते हैं, ग्वानो नाम याद रखें कि ग्वानो। यहाँ ये ग्वानिन है वो अलग बात है, ये ग्वानो अलग बात है, दोनों अलग अलग बातें हैं। जो कि फसलों के अच्छे खाद के रूप में कार्य करता है। ग्वानिन जो है फसलों के अच्छे खाद के रूप में कार्य करता है। कोशिकाओं के लिए अमोनिया अत्यधिक हानिकारक होता है। हमने बताया अमोनिया, यूरिया और यूरिक अम्ल सबसे अधिक खतरनाक होता है अमोनिया, तो ये कोशिकाओं के लिए भी खतरनाक होता है। इसीलिए ये जल में रहने वाले जंतु अमोनोटेलिक होते हैं। अमोनिया का उत्सर्जन जल में रहने वाले जंतु करते हैं, क्योंकि ये अमोनिया जो है इसका अणु जल में शीघ्रता से घुल जाते हैं, जल में विलीन होता है, शीघ्रता से घुल जाते हैं, और जो है जल में घुल ये उत्सर्जन करते हैं, जल में घुल घुल कर जल में अलग हो जाते हैं, तो ज़्यादा हानि नहीं पहुंचाते हैं। इसलिए ये जल में रहने वाले जंतु अमोनोटेलिक होते हैं। यकृत लीवर में यूरिया का निर्माण एक उपापचयी चक्र है। यकृत के बारे में पढ़े थे, यकृत के कार्य के बारे में, तो वहाँ पढ़े थे कि यूरिया का निर्माण ये करता है। यूरिक चक्र या आर्ने, आर्थे, आर्नेथियन चक्र के द्वारा अमोनिया व कार्बन डाइऑक्साइड से मिलकर होता है उपापचयी चक्र। अमोनिया यूरिया से एक लाख गुना हानिकारक है। हमने बताया सबसे अधिक हानिकारक अमोनिया है और सबसे कम हानिकारक अमोनो, यूरिक अम्ल है। तो अमोनिया सबसे अधिक हानिकारक है, उसके उससे सबसे कम हानिकारक यूरिक अम्ल होता है। ये चीज हमने देखा था अभी इसको। ये अमोनिया, यूरिया और उस यूरिक अम्ल, सबसे अधिक विषाक्त अमोनिया होता है, सबसे कम विषाक्त यूरिक अम्ल होता है। तो अमोनिया जो है इस यूरिया से लगभग एक लाख गुना अधिक विषाक्त होता है। अमोनिया यूरिया से एक लाख गुना हानिकारक है। यूरिक अम्ल का उत्सर्जन ठोस अपशिष्ट के रूप में होता है। यूरिक अम्ल जो पक्षी उत्सर्जन करते हैं, आप देखे होंगे पक्षी मलमूत्र करते हैं तो ठोस होता है, ठोस के रूप में होता है, और वो अगर जल में जल में भी पड़ जाता है तो जल में घुलता नहीं है, कई दिनों तक वैसे पड़ा रहता है जल में भी। तो यूरिक अम्ल जो है उत्सर्जन ठोस अपशिष्ट के रूप में होता है, क्योंकि यह जल में बहुत ही कम घुलनशील है। विभिन्न जंतुओं के उत्सर्जी अंग, मत्स्य, मत्स्य मछलियों का गलफड़ा, ये गलफड़े द्वारा अपना उत्सर्जन करते हैं, इसका उत्सर्जन गलफड़ा है। उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी। मत्स्य उभयचर, मत्स्य उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी, पांच वर्ग में बांटा जाता है ना। तो पहला यानी कि मत्स्य वाला का गलफड़ा है, और उभयचर, सरीसृप, पक्षी, स्तनधारी इनका वृक्क है, किडनी है। झींगा मछली अथवा केकड़ा, ये सामान्य हो गया। उसके बाद बहुत कुछ है। झींगा मछली अथवा केकड़ा हरित ग्रंथियां हैं, ये हरित ग्रंथियों द्वारा अपना उत्सर्जन करते हैं। केंचुआ उत्सर्जिकाएं, इनका उत्सर्जन अंग है उत्सर्जिकाएं। अमीबा त्वचा और रिक्तिका के द्वारा अपना उत्सर्जन करते हैं अमीबा। सिलेंट्रेटा त्वचा और मुख के द्वारा। फीताकृमि फ्लेम कोशिकाओं के द्वारा, फीताकृमि जो है फ्लेम कोशिकाओं के द्वारा। आर्थ्रोपोडा मेलपीगा नलिकाओं के द्वारा। इसे थोड़ा सा याद करना पड़ेगा आपको, फैक्ट्स है। कशेरुकी जंतुओं के उत्सर्जन संबंधी अंग निम्नलिखित है। कशेरुकी जंतुओं के उत्सर्जन संबंधी अंग किडनी, वृक्क, किडनी रुधिर से मूत्र के रूप में अत्यधिक जल व अपशिष्ट नाइट्रोजनी पदार्थ का निष्कर्षण करता है। रुधिर से मूत्र के रूप में, मूत्र कौन बनाता है? किडनी ये बनाता है। कैसे बनाती है इसी चैप्टर में देखेंगे आगे। तो मूत्र के रूप में अत्यधिक जल, और मूत्र में ये भी देखेंगे कि पंचानवे परसेंट जल होता है मूत्र में, तो अत्यधिक जल और अपशिष्ट नाइट्रोजनी पदार्थ का निष्कर्षण कौन करता है? किडनी करता है। फेफड़े कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प का उत्सर्जन था म्यूकस का स्रवण करता है। हम लोगों ने रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ा है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में देखा था कि फेफड़ा जो इसकी क्रियात्मक एवं संरचनात्मक एल्वोली थी, कुपिकाएं थी, कुपिकाओं में, कुपिकाओं से ऑक्सीजन ब्लड में मिलता था और ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड कुपिकाओं में चला जाता था और वापस रिलीज हो जाता था। तो फेफड़ा क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड तथा जलवाष्प का उत्सर्जन करता है। यकृत, लिवर अमोनिया को यूरिया में बदलता है, अमोनिया को यूरिया में बदलता है और इसे ही निराविषीकरण कहते हैं। निराविषीकरण मतलब, निरा मतलब नहीं और विष मतलब, विष मतलब जहर, विष समझते ही आप, विष माने हानिकारक पदार्थ, विष का मतलब, करण मतलब करना, विष मतलब हानिकारक पदार्थ करना, यानी कि यहाँ का मतलब हुआ हानिकारक करना, हानिकारक करना इसका मतलब हुआ। और निरा मतलब नहीं, यानी कि हानिकारक नहीं करना, जो हानिकारक है उसको अहानिकारक बनाना, यानी कि इसी को निराविषीकरण कहते हैं। तो अमोनिया हमने देखा था, अमोनिया सबसे अधिक खतरनाक होता है, सबसे अधिक जहरीला होता है, और यूरिक अम्ल सबसे कम खतरनाक होता है। लेकिन यूरिया जो सामान्य वर्ग के जीव हैं वो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, तो अमोनिया से, अमोनिया सबसे खतरनाक है, तो खतरनाक से यूरिया में, यानी खतरनाक से कम खतरनाक में बदलना, ये क्या कहलाएगा? निरावेशीकरण कहलाएगा। समझ गए होंगे। आंत, इंटेस्टाइन, आंत जो है ये कैल्शियम और धातुओं के लवण की आवश्यकता से अधिक मात्रा का उत्सर्जन करता है। आंत में कैल्शियम व धातुओं के जो भी लवण होते हैं उनका जितनी आवश्यकता होती है उतनी तो ठीक है, जो आवश्यकता से अधिक होते हैं उनका उत्सर्जन कर दिया जाता है। किसके द्वारा? आंत के द्वारा। त्वचा, स्किन, त्वचा में होती है तेल ग्रंथियां और स्वेद ग्रंथियां, पीछे पढ़ चुके हैं हम लोग। तो तेल ग्रंथियां स्टेरॉल, हाइड्रोकार्बन, मोम आदि का उत्सर्जन करती हैं, और स्वेद ग्रंथियां, स्वेद मतलब होता है पसीना, तो ये पसीना का उत्सर्जन करती हैं।
पसीने में यूरिया, NaCl, जल और लैक्टिक अम्ल आदि का उत्सर्जन होता है। पसीने में यूरिया का भी उत्सर्जन होता है, क्योंकि हम लोगों का उत्सर्जी पदार्थ यूरिया ही है, यूरिया ही हम लोग उत्सर्जित करते हैं। NaCl, अगर पसीना आपको बह रहा है, पसीना आ रहा है, काम करते करते कोई काम कर रहे हैं, कठिन काम कार्य करते काम कार्य करते करते पसीना आ रहा है, तो आपको देखेंगे पसीने की एक दो बूंद अगर आपके मुंह में चली गई तो नमकीन लगता है। अब इसका मतलब ये नहीं कि पसीना पीने लगे तो नमकीन लगता है, तो इसका मतलब कि उसमें NaCl है, नमक है। जल, ये तो जानते हैं कि जल के फार्म में ही पसीना होता है, तो जल में इसमें सर्वाधिक मात्रा होती है जल की, इसमें लैक्टिक अम्ल होता है, तो इत्यादि चीज़ें पसीना में होती हैं। उसके बाद गुदा, मलत्याग, गुदा के द्वारा मलत्याग किया जाता है। रक्त पोहन, हीमोडायलिसिस क्या है? हीमो का मतलब हम कई बार बता चुके हैं, हीमो का मतलब होता है रुधिर, हीमो का मतलब होता है रुधिर, और डायलिसिस का मतलब अपोहन करना। अपोहन का मतलब कि उससे हानिकारक या उत्सर्जन लायक हम पदार्थों को अलग करना, यही अपोहन का मतलब है। रेनल फेलियर, रीनल जहां भी शब्द देखें तो रीनल का मतलब होता है किडनी, कई बार बता चुका हूं, फिर बता दे रहा हूं, रीनल का मतलब होता है किडनी। तो रीनल फेलियर का मतलब कि अगर किडनी फेल हो जाए, किडनी फेल हो जाने का मतलब कि किडनी का कार्य है, किडनी का कार्य है ब्लड से उत्सर्जी पदार्थ को अलग करना, किडनी का यही कार्य है। लेकिन किडनी फेल हो जाए और अपना कार्य न करे तो इसे रीनल फेलियर बोलेंगे। अगर किडनी फेल हो जाए तो इसके समय रक्त सम, रक्त को कृत्रिम रूप से छानना पड़ेगा, यानी कि उत्सर्जी जो पदार्थ है अलग नहीं कर पा रही है तो उसे अलग तो करना पड़ेगा, तो कृत्रिम रूप से अलग करना पड़ेगा, और जब कृत्रिम रूप से अलग करते हैं तो इसे हीमोडायलिसिस बोलते हैं। पथरी, रीनल स्टोन, रीनल रीनल मतलब किडनी, किडनी जो पथरी होती है रीनल स्टोन बोलते हैं। एक कैल्शियम के ऑक्सलेट व सिलिकेट लवणों की का किडनी या मूत्र वाहिनी में जमाव हो जाना यही पथरी कहलाता है। ये सी डब्ल्यू एच ये ऑक्जेलिक अम्ल है, ऑक्जेलिक अम्ल ये कैल्शियम, कैल्शियम जो हमारे शरीर में होता है और कैल्शियम वातावरण से भी ले सकते हैं। सी डब्ल्यू एच बीज वाले चीज़ों में ऑक्जेलिक अम्ल होता है, ये ऑक्जेलिक अम्ल है सी डब्ल्यू एच का होल ट्वाइस। और ऑक्जेलिक बीज वाली चीज़ें जैसे टमाटर हो गया, बैंगन हो गया, बैंगन के बीज, इनके बीजों में ऑक्जेलिक अम्ल होता है और ये मिलकर कैल्शियम ऑक्जेलेट बनाता है C A C two O four. तो एक कैल्शियम मिल गया और ऑक्जेलिक अम्ल मिल गया। कैल्शियम से जब ऑक्जेलिक अम्ल रिएक्शन करता है तो कैल्शियम ऑक्जेलेट बनाता है और कैल्शियम ऑक्जेलेट को ही रीनल स्टोन या पथरी बोलते हैं। यूरेमिया, यूरेमिया मूत्र में यूरिया का देखता है। यूरिया का मतलब होता है मूत्र, क्योंकि हम लोग यूरिया का उत्सर्जन करते हैं ना, तो उत्सर्जन मूत्र का, मूत्र के रूप में जब उत्सर्जन करते हैं तो यूरिया का, क्योंकि हम लोग स्तनधारी हैं तो यूरिया का उत्सर्जन करेंगे, तो यूरिया का उत्सर्जन यानी कि यूरिया का मतलब होता है मूत्र, और एक मियाँ मतलब यूरिया की अधिकता, तो यूरेमिया बोले तो यूरिया की अधिकता हो जाएगी, या यूरियसिस बोले तो सिस की मतलब की अधिकता होती है, तो यूरियोसिस बोले तो भी यूरिया की अधिकता, मूत्र में यूरिया की अधिकता हो जाएगी। हिमेट्यूरिया, हिमेट का मतलब होता है रुधिर, इसलिए हेमेटोलॉजी रुधिर का अध्ययन होता है। तो हिमेट का मतलब रुधिर और यूरिया का मतलब मूत्र, यानी कि मूत्र में रक्त की उपस्थिति। मूत्र में रक्त की उपस्थिति, रक्त नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर रक्त की उपस्थिति होता है तो एक रोग होता है जिसे हिमेट्यूरिया बोलते हैं। पाईयूरिया, मूत्र में डब्ल्यूबीसी या पल्स सेल्स, मवाद कोशिकाओं का जमा होना। यूरिया का मतलब मूत्र और पाई मतलब पल्सेस, पस सेल्स, पस सेल्स यानी कि मवाद। मवाद आप देखे होंगे, फोड़े उड़े होते हैं, जब मवाद निकलते हैं ना, मवाद सफेद रंग के होते हैं ना, और रक्त में डब्ल्यूबीसी भी सफेद रंग की होती है। तो अगर मूत्र में सफेद रंग किस प्रकार से आता है तो वह तो डब्ल्यूबीसी होगा या मवाद कोशिकाएं होंगी। तो मवाद अथवा डब्ल्यूबीसी कोशिकाएं अगर मूत्र में आ जाए तो इसे पाई यूरिया बोलेंगे। ऐसे होता है नॉक्ट्यूरिया। नॉक्ट्यूरिया, यूरिया का मतलब मूत्र और नॉक्ट, अगर आप बार बार टॉयलेट जाकर टॉयलेट का दरवाजा खटखटा रहे हैं, यानी कि टॉयलेट, टॉयलेट का दरवाजा नॉक कर रहे हैं बार बार, यानी कि बार बार टॉयलेट का दरवाजा खटखटा रहे हैं, टॉयलेट, टॉयलेट का दरवाजा नॉक कर रहे हैं, तो इसे नॉक्ट्यूरिया बोलेंगे। यानी कि रात्रि के समय में बार बार मूत्र आना, इसे ही नॉक्ट्यूरिया है। उत्सर्जन तंत्र के अंग, उत्सर्जन तंत्र के अंग में हम लोग क्या क्या पढ़ना है, हमें किडनी पढ़ना है, किडनी के बारे में वृक्क, मूत्रवाहिका यूरेटर्स, मूत्राशय यूरिनरी ब्लैडर्स और मूत्रमार्ग यूरेथ्रा, इन चारों को पढ़ना है। वृक्क के बारे में, मूत्रवाहिनी के बारे में, मूत्राशय के बारे में और मूत्रमार्ग के बारे में। ये वृक्क है, ये दोनों वृक्क है, इनके ऊपर ग्लैंड है, ग्रंथि है, एड्रिनल ग्लैंड्स, ग्रंथियों के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, यहाँ इसके बारे में नहीं पढ़ेंगे। सिर्फ किडनी के बारे में देखिए, ये किडनी है, इधर भी किडनी है, किडनी है। उसके बाद मूत्रवाहिनी, मूत्रवाहिनी यानी यूरेटर्स, ये जो है ये आपको दिख रहा है, ये मूत्रवाहिनी है, ये मूत्रवाहिनी यूरेटर्स। मूत्रवाहिनी क्या करेगा, जब यहाँ मूत्र बन जाएगा तो मूत्रवाहिनी ये नली होती है, लेकर चली आएगी यहाँ पर ब्लैडर्स के पास। ये ब्लैडर्स है त्रिकोणाकार का, ये ब्लैडर्स है, तो ब्लैडर्स के पास लेकर आएगी। ब्लैडर्स मतलब मूत्राशय, मूत्राशय के पास लेकर आएगी, यहाँ पर स्टोर कर देगी। और जब स्टोर हो जाएगा, ज़्यादातर मात्रा में हो जाएगा, जो मूत्र रिलीज करना होगा तो इसके माध्यम से, यूरेथ्रा के माध्यम से, इसे बोल दें यूरेथ्रा, मूत्र मार्ग यूरेथ्रा, तो यूरेथ्रा के माध्यम से मूत्र को रिलीज कर दिया जाएगा। यूरेथ्रा एक नली के समान होती है, ये जो आप ये समझ रहे हैं वो यूरेथ्रा नहीं, वो उसे पेनिस बोलते हैं। तो पेनिस के अंदर जो नली के समान होता है उसे यूरेथ्रा बोलेंगे।
और ये किडनी में, ब्रिक में, ब्रिक में ये किडनी का, ये किडनी जो है दोनों, इन किडनी को अगर हम जूम करें तो ये हमें चीज़ देखने को मिलती है। किडनी को जूम करें तो ये चीज़ देखने को मिलती है। रीनल कार्टेक्स, कार्टेक्स ये जो बाहरी वाला भाग आपको दिख रहा है, ये बाहरी वाला भाग, ये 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 इन्हें कार्टेक्स बोलते हैं। ये पूरा यहाँ से यहाँ तक ये कार्टेक्स है, रीनल कार्टेक्स। रीनल, रीनल का मतलब होता है किडनी, तो कार्टेक्स इसे बोलते हैं। मेडुला, ये वाला जो भाग है, ये वाला भाग यहाँ तक, ये वाला जो भाग है, इस भाग को हम लोग मेडुला बोलते हैं। ये भाग मेडुला कहलाता है। ये वाला कार्टेक्स, ये वाला भाग और ये वाला भाग मेडुला। तो कार्टेक्स और मेडुला समझ गए होंगे। उसके बाद पैपिला, उसके बाद है पैपिला। ये भाग जो है पैपिला कहलाता है, जहां से ये जुड़ा हुआ है इसे पैपिला बोलते हैं। पिरामिड्स, रीनल पिरामिड्स, ये जो है ये पिरामिड के आकार के सब हैं, इन्हें पिरामिड्स बोलते हैं। और रीनल कॉलम, यहाँ पर जो नीले रंग का आपको दिख रहा है इन्हें रीलम, रीनल कॉलम बोलेंगे, जहाँ से ब्लड रक्त वापस जाता है। फाइब्रस, फाइब्रस कैप्सूल, इसके ऊपर यानी कि रीनल कार्टेक्स जो है, ये बाहर वाला जो कार्टेक्स है, कार्टेक्स, कास्ट, कार्टेक्स के ऊपर एक आवरण चढ़ा रहता है, उस आवरण को बोलते हैं fibrous capsule. Pelvis, renal pelvis, ये पेल्विस है। रीनल वेन, वेन है, ये सीरा है, ये जो नीले हरे रंग का है वो सीरा है। रीनल आर्टरी, ये लाल रंग का जो है वो रीनल आर्टरी है, आर्टरी मतलब धमनी। हाइलम, यहाँ एक बड़ा सा छिद्र होता है, बड़ा छिद्र, उसी छिद्र में धमनियां प्रवेश करती हैं अंदर, उसी छिद्र से धम सिराएं बाहर निकलती हैं, उसी छिद्र से ये यूरेटर्स जो है प्रवेश करता है उसी इसी छिद्र से। तो ये सब जिस छिद्र से अंदर घुसते हैं इसमें, उसी को बोलते हैं हाइलम। आगे और आएगा दोबारा। यूरेटर्स, ये वाला यूरेटर्स है, ये वाला, ये वाला जो आपको बाहर निकल रहा है वो हाइलम से ही निकलेगा, तो इसे यूरेटर्स बोलेंगे। उसके बाद मेजर कालिक्स और माइनर कालिक्स, ये जो ऊपर है उसे मेजर बोलेंगे, जो बड़ा सा है, जो छोटा सा है यानी कि शाखाएं जो छोटी सी हैं उन्हें माइनर बोलेंगे, माइनर कालिक्स, और जो बड़ी शाखाएं हैं उन्हें मेजर कैलिक्स बोलेंगे। नेक्स्ट देखते हैं इसके बारे में। पिछला वाला फिगर है, इसको जूम करके यहाँ पर लाया गया है, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं इसको। Next, brick kidney, brick kidney.
वृक्क को पढ़ते हैं, स्टेप बाय स्टेप वृक्क को पढ़ते हैं, फिर यूरेटस को पढ़ेंगे। उदर गुहा में, उदर गुहा जहाँ पर डायाफ्राम स्थित होता है, जब हम रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़े थे, श्वसन तंत्र पढ़े थे, तो वहाँ पर डायाफ्राम पढ़े थे, जहाँ पर डायाफ्राम होता है, इस प्रकार से डायाफ्राम होता था। तो डायाफ्राम के पास ही उदर गुहा होता है और वहीं पर किडनी स्थित होती है। गहरे लाल भूरे रंग की होती है, गहरे लाल भूरे रंग की होती है और संख्या में दो होती है, हमने दिखा अभी संख्या में दो होती है। इनका आकार बारह क्रॉस सिक्स क्रॉस थ्री इतना सेंटीमीटर क्यूब होता है इनका आकार। आपको आकार याद नहीं करना है, बस जानकारी के लिए बता दिया। इनका वजन 150 ग्राम के आसपास होता है प्रत्येक किडनी का। वृक्क की हाइलम, हाइलम अभी देखा हमने, बड़ा सा छिद्र होता है। वृक्क की अवतल सतह में एक छिद्र होता है, इससे होकर वृक्क की धमनी व तंत्रिकाएं अंदर जाती है। वृक्क की धमनी, धमनियां, धमनियों में रक्त बहता है ना, तो वृक्क की धमनियां रक्त को लेकर अंदर जाती है, किडनी के अंदर जाती हैं। और वृक्क की शिरा तथा मूत्र नालिका, वृक्क की शिरा रक्त को लेकर बाहर निकलेगी शिरा, और मूत्र नलिका, मूत्र जो नलिका जो है यानी कि यूरेटर्स, वो रक्त को लेकर मूत्राशय तक जाएगा। तो वहां से ये सब ये बाहर निकलेंगे, किससे निकलेंगे? हाइलम से। तो ये सब हाइलम में है, हाइलम से ये अंदर जाते हैं और हाइलम से ये बाहर जाते हैं नलिकाएं। तो नलिकाएं जिस क्षेत्र में उपस्थित स्थित होती हैं उन्हें ही हाइलम बोलते हैं, सीधी सी बात यह है। यहाँ पर हाइलम स्थित होता है। अब आपको बाद में एक सस्पेंस होगा कि वृक्क की धमनी, जब हम लोग रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़े थे तो वहाँ पढ़े थे नौ नी से नीचे, नी से निलय और नी से धमनी में भी नी आया है। तो यानी कि धमनी जो है नीचे हो, निलय में होती है, निलय से धमनियाँ जुड़ती है और नीचे निलय जो है नीचे होता है। वहाँ पर पढ़े थे हम लोग, याद आ रहा होगा आपको। तो नीचे जो निलय होता है, निलय से धमनियाँ जुड़ती हैं। और धमनियों में हम लोग बताए थे कि धमनियों में सामान्य परिस्थिति ये है कि धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है और शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है। एक विशेष परिस्थिति भी आई थी, एक अपवाद भी था, फुफ्फुसीय पुल्मोनरी शब्द आया था। पुल्मोनरी शब्द उसके लिए आया था, फेफड़ों के लिए आया था। तो फेफड़ों के बारे में कहा जाए तो ये बदल जाता है, उल्टा हो जाता है। लेकिन सामान्य परिस्थितियों में धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है, शिराओं में अशुद्ध रक्त बहता है। और किडनी का कार्य है रक्त को छान छानना। और जब रक्त का छानना यानी कि किड रक्त जाता है वहां पर किडनी में छानने के लिए, तो रक्त छानने के लिए जाता है, इसका मतलब अशुद्ध होगा। आपको बाद में ऐसा आएगा, हम नहीं कर रहे हैं ऐसा, आपको बाद में सस्पेंस होगा कि रक्त को छानने के लिए जा रहा है, इसका मतलब अशुद्ध होगा, और वहां से छनेगा तो शुद्ध होगा। तो जब अशुद्ध होगा तो सीरा में जाना चाहिए, और जब शुद्ध शुद्ध होकर आ रहा है तो वेंस में जाना, धमनी में जाना चाहिए। तो ये उल्टा क्यों लिखा है, ये अंदर क्यों प्रेस कर रही है, बाहर क्यों निकल रही है, ये उल्टा क्यों लिखा है? तो आपको ये बता दें, शुद्धता और अशुद्धता का आधार सिर्फ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड होता है और कुछ नहीं। वहां भी हम लोग देखे थे जब सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़े थे तो शुद्ध रक्त किसको बताए थे, जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा हो, उसे ही शुद्ध रक्त बोले थे। और अशुद्ध रक्त किसे बोले थे, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा हो और ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाए।
तो शुद्धता और शुद्धता का मानक यही होता है, बाकी कुछ शुद्धता का मानक नहीं होता है। तो यहाँ पर इसलिए वृक्कीय यानी कि किडनी में जो कोशिकाएं हैं उनके पास रक्त तो भेजना है, तभी तो पोषण ग्रहण करेंगी। डाइजेस्टिव सिस्टम के द्वारा हम लोग भोजन ग्रहण करेंगे, रेस्पिरेटरी सिस्टम के द्वारा ऑक्सीजन ग्रहण करेंगे, तो भोजन का ऑक्सीकरण होगा, यानी कि ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होगा, यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाएगा तो हमें ऊर्जा मिलेगी। जो अड़तीस एटीपी मिली थी, पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम में, अड़तीस एटीपी जो ऊर्जा मिलेगी, ऊर्जा के उस ऊर्जा के लिए ही सब हम लोग भोजन खाते हैं, उस ऊर्जा के लिए हम लोग श्वसन करते हैं। तो ऊर्जा कोशिकाओं में भी, सॉरी किडनी में भी कोशिकाएं हैं, उन्हें भी ऊर्जा चाहिए, तो इसलिए और ऊर्जा वो सब जाता कहाँ है, ग्लूकोज या ऑक्सीजन किससे, इसका परिवहन कौन करता है, तो रक्त ही करता है। तो रक्त अंदर जाएगा, कौन रक्त लेकर जाएगा, धमनी रेल रक्त, उसमें ऑक्सीजन होगा यानी कि शुद्ध रक्त होगा, तो धमनी अंदर लेकर जाएगी। आगे तंत्रिकाओं में कई धमनियों में बढ़ जाएगी। उसके बाद उसके बाद शिराओं, वृक्क के शिरा, वृक्क मतलब किडनी, तो शिराओं के द्वारा वो अशुद्ध रक्त, वो उसका जो पोषण प्राप्त कर लेगी कोशिकाएं, तो और अपना उत्सर्जन उसमें डाल देंगी, तो वो अशुद्ध हो जाएगा, अशुद्ध हो जाएगा तो शिराएं लेकर वापस चली जाएंगी। और मूत्र नलिका तो मूत्र लेकर यूरेटर्स में जाएंगे। आप लोग समझ गए होंगे अब तक। वृक्क दो भागों में विभाजित होता है, एक कार्टेक्स बलकुट बाहरी भाग होता है, अभी हमने दिखाया था ये कार्टेक्स है, ये वाला बाहरी भाग जो है कार्टेक्स होता है, ये अभी हमने दिखा ये कार्टेक्स होता है, और इस पर ये कैप्सूल चढ़ा रहा था, आवरण चढ़ा रहा था, ये वाला आवरण है। और आंतरिक भाग को मेडुला बोलते हैं, ये मेडुला है, ये मेडुला अभी हमने देखा। तो आंतरिक भाग या का मध्यांश भाग जो है वो मेडुला कहलाता है, तो कार्टेक्स और मेडुला। वृक्कीय खोल जो है रेनल कैप्सूल, प्रत्येक वृक्क गहरे भूरे रंग लाल के, गहरे भूरे लाल रंग के तंतुमय संयोजकों से घिरा रहता है, इसे ही वृक्कीय खोल कहते हैं। यानी कि फाइब्रस कैप्सूल जो होता है, यानी कि बाहरी एक आवरण जो होता है, उसी को वृक्कीय खोल कहते हैं। वृक्क क्रियात्मक, वृक्क की किडनी की क्रियात्मक एवं संरचनात्मक इकाई जो है वृक्काणु नेफ्रॉन्स है, यानी कि वृक्क किडनी की क्रियात्मक इकाई नेफ्रॉन्स है। हमारे शरीर की क्रियात्मक इकाई कोशिका है, क्योंकि कोशिकाओं में ये सब काम होता है। इसी प्रकार से किडनी की वृक्क की क्रियात्मक इकाई वृक्काणु है, वृक्क की वृक्काणु यानी किडनी की नेफ्रॉन है, क्योंकि नेफ्रॉन में ही सारा ये मूत्र विसर्जन इत्यादि जो कार्य होता है नेफ्रॉन्स में ही होता है। और तो नेफ्रॉन्स है, इसका मतलब नेफ्रॉन्स के बारे में ही पढ़ेंगे इस चैप्टर, पूरे चैप्टर में। तो नेफ्रॉन्स के बारे में आगे अभी पढ़ेंगे। <clears throat> यह रुधिर के रासायनिक संगठन का नियंत्रित करता है। इनकी संख्या दस लाख होती है, प्रत्येक किडनी में इनकी संख्या, नेफ्रॉन्स की संख्या दस लाख के करीब होती है। एक किडनी में दस लाख, उस किडनी में भी दस लाख, दोनों किडनी में बीस लाख होंगी। तो <clears throat> नेफ्रॉन्स की संरचना देखते हैं।
पहले बता दें, किडनी के बाद किडनी में नेफ्रॉन्स जो है किडनी में स्थित होगा, किडनी में ही दस लाख नेफ्रॉन्स होंगे, ऐसे ऐसे नेफ्रॉन्स। तो नेफ्रॉन्स जो है मूत्र का निर्माण करेंगे और मूत्र जब बन जाएगा तो मूत्रवाहिनी के द्वारा, यूरेटर्स के द्वारा मूत्राशय में चला जाएगा और मूत्राशय जब भर जाएगा तो मूत्रमार्ग द्वारा उसको अलग कर लिया जाएगा। एक होता है पेरिटोनियम। हम कई बार बता चुके हैं पेरी का मतलब होता है चारों ओर, कई बार बता चुके हैं। तो वृक्क के चारों ओर एक झिल्ली नुमा आवरण होता है, इसे ही पेरिटोनियम कहते हैं। इसके दो आवरण होते हैं, एक होता है बाह्य जो आवरण होता है उसे रीनल फेसिया बोलते हैं और आंतरिक आवरण को एडिपोज कैप्सूल बोलते हैं। फेसिया, फेस जो है बाहर स्थित चेहरा, फेस मतलब चेहरा बाहर स्थित है, तो बाहर से आप चेहरा देख सकते हैं किसी का, अंदर उसके क्या चल रहा है नहीं पता, लेकिन बाहर से क्या देख सकते हैं, सिर्फ चेहरा देख सकते हैं। तो बाहरी आवरण क्या होता है, रीनल फेसिया बोलेंगे, रीनल फेसिया, और आंतरिक आवरण को एडे, एडिपोज कैप्सूल बोलेंगे, कैप्सूल अंदर होता है। जब किडनी में मूत्र का निर्माण हो जाएगा, मूत्र का निर्माण कौन करेगा, नेफ्रॉन करेगा, वृक्क करेगा। नेफ्रॉन्स के बारे में आगे पढ़ेंगे कैसे करेगा। तो किडनी में जब मूत्र का निर्माण हो जाएगा तो मूत्रवाहिनी यूरेटर्स जो है उसे लेकर, यानी कि एक नली है यह, लेकर यहाँ पर चली आएगी। प्रत्येक किडनी से एक मूत्रवाहिनी मूत्र को लेकर हाइलम से होते हुए मूत्राशय में खुलती है। हाइलम बताया अभी, एक बड़ा सा क्षेत्र होता है जिसमें से निकलती है नलिकाएं। ये 25 से 30 सेंटीमीटर की लंबाई होती है मूत्रवाहिनी की, और ये कहाँ जाता है, मूत्राशय में जाएगा मूत्र को लेकर। यह थैली नुमा त्रिकोणीय संरचना है जिसमें मूत्रवाहिनियां मूत्र को पहुंचाती है। इसमें डिट्रेसर पेशियां होती है। डिट्रेसर, ये पेशियां कैसी होती हैं, मूत्राशय में अपने आयतन का प्रसार कर सकती हैं। ये पेशियां ऐसी होती हैं जो फैल सकती हैं, सिकुड़ सकती हैं। तो अगर अधिक मात्रा में मूत्र इकट्ठा हो गया तो ये फैल जाएंगी और फैलकर मूत्राशय का आयतन बढ़ा देंगे, जिससे अधिक से अधिक और मूत्र इकट्ठा हो सके। तो ये फैलने का गुण इसमें होता है डिट्रेसर पेशियों में। उसके बाद जब ये मूत्राशय भर जाएगा तो मूत्रमार्ग जो है यूरेथ्रा क्या करेगा, मूत्रमार्ग से होता हुआ, सॉरी मूत्रमार्ग से होता हुआ मूत्र मूत्राशय से लेकर शरीर से बाहर मूत्र को उत्सर्जित कर दिया जाएगा यूरेथ्रा के द्वारा। यूरेथ्रा कहाँ होगा, पेनिस में होगा। नर में मूत्रमार्ग अधिक लंबा होता है, यूरेथ्रा नर में 20 सेंटीमीटर के लगभग होता है, जबकि मादा में कम होता है, यानी कि 4 सेंटीमीटर के लगभग होता है। यानी कि फीमेल्स में 4 सेंटीमीटर का होता है यूरेथ्रा और मेल में 20 सेंटीमीटर, क्योंकि मेल में पूरा पेनिस में ट्रेवल करता है ना यूरेथ्रा जो है पूरा पेनिस के पेनिस में होता है और पेनिस के बाद अंदर भी होता है, तो इसलिए इसकी लंबाई बढ़ जाती है, 20 सेंटीमीटर के आसपास हो जाती है। और फीमेल में पेनिस तो होता नहीं है, तो इसलिए उनकी वहाँ पर छोटा हो जाता है, इनकी संख्या 4 सेंटीमीटर केवल हो जाती है।
ये देखिए, ये किडनी है, यहाँ मूत्र, यहाँ पर किडनी है, इन दोनों किडनी में दस दस लाख नेफ्रॉन हो गए, वृक्क हुए, और वहीं नेफ्रॉन मूत्र का निर्माण करेंगे। कैसे निर्माण करेंगे आगे देखेंगे। वहां से जब मूत्र निर्माण हो जाएगा तो यहाँ से हाइलम होगा, छिद्र जो हो हाइलम, हाइलम से ही ये निकलेगा यूरेटर्स, यूरेटर्स लेकर यहाँ आएगा, यहाँ से भी यूरेटर्स लेकर यहाँ आएगा। ये यूरेटर्स है दोनों, यूरेटर्स लेकर यहाँ आएंगे, यानी कि ये है ब्लैडर्स, ब्लैडर्स जहाँ पर मूत्र इकट्ठा होगा, मूत्राशय है ये, यहाँ पर मूत्र इकट्ठा होगा और यहाँ पर इकट्ठा होकर यहाँ पर यूरेथ्रा के द्वारा रिलीज कर दिया जाएगा। जब ये भर जाएगा तो ये पेनिस में के, में यूरेथ्रा स्थित होगा तो यूरेथ्रा के द्वारा रिलीज कर दिया जाएगा। समझ गए होंगे आप। नेफ्रॉन्स, अब देखते हैं जो दोनों किडनी में दस दस लाख नेफ्रॉन्स हैं, वो दस लाख नेफ्रॉन्स अपना काम कैसे करते हैं, अपना काम मतलब मूत्र का निर्माण कैसे करते हैं। ये नेफ्रॉन्स, नेफ्रॉन्स दरअसल वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई, संरचनात्मक एवं क्रियात्मक मतलब, मतलब, मतलब कि इसकी संरचना यानी कि किडनी की संरचना वृक्क नेफ्रॉन्स की वजह से हुई है, नेफ्रॉन्स के कारण किडनी की संरचना हुई, नेफ्रॉन्स से किडनी की संरचना हुई है। और ये क्रियात्मक इकाई है, यानी कि क्रियात्मक इकाई का मतलब कि सबसे छोटी जो क्रिया करने वाली इकाई है वो नेफ्रॉन्स है किडनी में। जिस प्रकार से वो हमारा पूरा शरीर कोशिकाओं से बना होता है उस, और सबसे छोटी क्रियात्मक संरचनात्मक इकाई कोशिका होती है, क्योंकि सबसे छोटी क्रिया करने वाली इकाई कोशिका होती है और उसी से शरीर की संरचना होती है। जिस प्रकार से आप ऐसे कह सकते हैं कि लड्डू, लड्डू आपने देखा होगा, लड्डू जो होता है वो बुनिया का बना होता है, बुनिया जो छोटे छोटे उसमें इतने छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, छोटे छोटे बूंदी बूंदी के रूप में उसे बुनिया बोलते हैं। तो बुनिया जो है, लड्डू जो है बुनिया का बना होता है। तो सबसे छोटी क्रियात्मक संरचनात्मक इकाई लड्डू की बुनिया हो गई। हालांकि बुनिया भी छोटे छोटे पार्टिकल्स से बना हुआ है, वो पानी उसमें मिला हुआ है, उसमें चीनी मिला हुआ है, उसमें बेसन मिला हुआ है, पता नहीं क्या क्या मिला हुआ है, लेकिन वो सब मिलकर एक क्रिया कर रहे हैं ना, अलग अलग कोई क्रिया नहीं कर सकता। सिर्फ पानी कोई क्रिया नहीं कर रहा है, सिर्फ बेसन कोई क्रिया नहीं कर रहा, सब मिलकर एक क्रिया कर रहे हैं और सब मिलकर एक बूंदी बना रहे हैं और उस बूंदी से लड्डू बना हुआ है। तो उस लड्डू के लिए उस बूंदी जो है क्रियात्मक एवं संरचनात्मक इकाई हो गया, न कि बेसन। इसी प्रकार से यहाँ किडनी की क्रियात्मक एवं संरचनात्मक इकाई वृक्क नेफ्रॉन्स है। नेफ्रॉन्स की संरचना में निम्नलिखित भाग लेते हैं: ग्लोमेरुलस, बोमेट संपुट, पीसीटी, हेनले लूप, डीसीटी। ये इनकी संरचना है, आप देख सकते हैं सामने फिगर लगा हुआ है। ये है ग्लोमेरुलस, यहाँ लिखा है, ये जो है आपको रेड कलर का जो दिख रहा है ये ग्लोमेरुलस है। यहाँ से ब्लड आता है, यहाँ से ब्लड अंदर आता है और ये ग्लोमेरुलस के पास पहुंचता है। ग्लोमेरुलस दरअसल ये जो इस धमनी में जो ब्लड आ रहा है तो धमनियों की छोटी छोटी यानी कि नलिकाओं की छोटी छोटी संरचना है, बहुत सारी छोटी छोटी नलिकाएं यहाँ पे ग्लोमेरुलस में पाई जाती हैं।
यहाँ से ये ग्लोमेरुलस क्या करता है, कुछ पदार्थों को अलग कर देता है ब्लड में से और उसके बाद ब्लड को पुनः यहाँ भेज देता है, इस नलिका से ब्लड को पुनः वापस भेज देता है। तो ये ग्लोमेरुलस। उसके बाद आपका मिलेगा बोमेन संपुट, बोमेन संपुट, बोमेन कैप्सूल। ये बोमेन कैप्सूल ग्लोमेरुलस है, उसके पीछे जो है पीले रंग का प्लेट के प्लेट नुमा आपको संरचना दिख रही है। ये पीछे जो है प्लेट नुमा संरचना आपको दिख रही है, ये ये बोलते हैं बोमेन्स कैप्सूल, बोमेन्स कैप्सूल या बोमेन्स संपुट बोलते हैं। उसके बाद पीसीटी, पीसीटी मतलब प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, पीसीटी मतलब प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, ट्यूब्यूल्स हिंदी में इसे बोलते हैं। देखिए ये है पीसीटी, ये कुंडलित समीपस्थ कुंडलित नलिका इसे बोलते हैं हिंदी में, समीपस्थ कुंडलित नलिका। ये कुंडलित है और ये नलिका है, नली है तो और जो सब है समीपस्थ है, यानी कि बोमेन कैप्सूल के सबसे पास है, यही ये नलिका सबसे पहले यही मिल रही है, तो समीपस्थ कुंडलित नलिका। उसके बाद एचएल मिलेगा, एचएल मतलब हेनले लूप, यहाँ से आपको यहाँ तक पीसीटी मिली, उसके बाद यहाँ से शुरू होती है ये पतली वाली जो नलिका है उसे एचएल बोलते हैं। ये एचएल है यहाँ तक, ये यू आकार की है, आप देख सकते हैं यू आकार की है। ये जो यहाँ से आ रही है ऊपर से नीचे आ रही है, इसे अवरोही भुजा बोलते हैं, हेनले लूप की अवरोही भुजा है। और उसके बाद इधर से ये हेनले लूप की आरोही भुजा, अवरोह मतलब उतरना होता है, आरोह मतलब चढ़ना, तो उतर जो रही है उसे अवरोही भुजा और जो चढ़ रही है उसे आरोही भुजा। तो हेनले लूप की कौन सी भुजा लंबी होती है, तो अवरोही भुजा लंबी होती है, ध्यान देंगे, आरोही भुजा छोटी होती है। उसके बाद आ जाती है आपका डीसीटी, डीसीटी यानी कि डिस्टल कन्वर्टेड ट्यूब्यूल, दूरस्थ नलिका, दूरस्थ कुंडलित नलिका इसे बोलते हैं हिंदी में। ये है दूरस्थ कुंडलित नलिका, ये मोटी वाली ये कुंडलित है, यहाँ आकर इससे मिल जाती है। ये है कलेक्टिंग डक्ट, संग्राहक नलिका है ये, कलेक्टिंग डक्ट इसे बोलते हैं। ये संरचना है एक नेफ्रॉन्स की, ये वासा रेक्टा है। ये जो अब ब्लड आया, हमने अभी ये भी दिखाया, ये रेड कलर वाला कि ब्लड आ जाता है यहाँ से, यहाँ से ब्लड आता है, ग्लोमेरुलस से यहाँ से मिलता है, ग्लोमेरुलस से मिलकर कुछ ग्लोमेरुलस फिल्टर करता है, अलग करता है, उसके बाद ब्लड पुनः इधर आ जाता है और यहाँ से इधर चला जाता है, फिर इधर से वापस हो जाता है ब्लड। तो ये पूरी संरचना एक नेफ्रॉन्स की, एक नेफ्रॉन्स की, और ऐसे ऐसे लगभग 10 लाख, 8 लाख से 10 लाख नेफ्रॉन्स एक किडनी में मिलते हैं और दूसरी किडनी में भी उतने ही नेफ्रॉन्स मिलते हैं। और एक नेफ्रॉन्स की संरचना ये है, वो कार्य कैसे करता है, मूत्र का निर्माण कैसे करता है, अभी देखते हैं।
ग्लोमेरुलस, अभी हमने दिखाया ग्लोमेरुलस। नेफ्रॉन्स में अभिवाही रक्त नलिका वृक्कीय धमनी की शाखा यानी कि उत्सर्जी पदार्थ युक्त रक्त लेकर प्रवेश करती है। यहाँ पर ये पतली पतली रक्त कोशिकाओं बढ़ जाती है और कोशिकाओं का यह समूह ग्लोमेरुलस कहलाता है। अभी हमने दिखाया ये आ रही है रक्त लेकर अभिवाही धमनी, अभी मतलब आप आना बोलता है ना कोई कि पानी लाओ तो अभी ला रहे हैं, खाना लाओ अभी ला रहे हैं, तो अभी मतलब पास लाना। तो अभिवाही रक्त नलिका जो है रक्त लेकर आ रही है। यहाँ पर ग्लोमेरुलस है, ग्लोमेरुलस से मिल रही है और वापस इधर आ जा रही है। तो ये ग्लोमेरुलस आप समझ गए होंगे कौन है। वो उसके बाद बोमेन संपुट, बोमेन कैप्सूल, ग्लोमेरुलस के पीछे जो प्लेटनुमा संरचना है, प्लेटनुमा संरचना, इसे ही जो ग्लोमेरुलस को चारों ओर से घेरे हुआ है उसे ही बोमेन संपुट बोलते हैं। ये आप देख सकते हैं ये ग्लोमेरुलस है और इसके पीछे जो है, ये पीछे वाली जो चारों तरफ से घेरी हुई है संरचना, ये उसको पीछे से वो बोमेन कैप्सूल कहलाती है। उसके बाद पीसीटी, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, समीपस्थ कुंडलित नलिका, इन नेफ्रॉन्स का प्रारंभिक कुंडलित भाग है जो बोमेन कैप्सूल एवं हेनले लूप को जोड़ता है। बोमेन कैप्सूल और हेनले लूप को जोड़ने का मतलब कि यहाँ बोमेन कैप्सूल से निकलता है इस प्रकार से और ये जाकर हेनले लूप ये है, हेनले लूप से जुड़ जाता है। हेनले लूप यू आकार का है, ये, ये हेयरपिन जैसे यू आकृति की संरचना है जिसमें दो भुजाएं होती है, अवरोही भुजा डिसेंडिंग आर्म, आरोही भुजा असेंडिंग आर्म। अभी हमने दिखाया था इसको, ये अवरोही भुजा है और ये आरोही भुजा है। डीसीटी डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स यानी कि दूरस्थ कुंडलित नलिका, ये नेफ्रॉन्स का अंतिम भाग है जो संग्राहक नलिका कलेक्टिंग डक्ट से जुड़ता है। नेफ्रॉन्स के चारों ओर अपवाही रक्त नलिका पतली पतली रक्त कोशिकाओं यानी कि वासा रेक्टा बनाती है। ये अपने अंतिम सिरे पर वृक्कीय शिरा से जुड़ती है। अभी हमने दिखाया था डीसीटी, ये डीसीटी है जो कलेक्टिंग डक्ट से यहाँ पर जुड़ती है और यहाँ से कलेक्टिंग डक्ट से जुड़ती है और कलेक्टिंग डक्ट यहाँ पर जुड़ती है और यहाँ से वासा रेक्टा, ये वासा रेक्टा है, ये जुड़ी रहती है। वासा रेक्टा वहीं जो रक्त लेकर आई थी ग्लोमेरुलस के पास और रक्त लेकर फिर यहाँ से ग्लोमेरुलस के बाद चली गई, इसे वासा रेक्टा बोलते हैं। तो इतनी आप संरचना समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं कि मूत्र का निर्माण कैसे होता है। मूत्र निर्माण, मूत्र निर्माण में तीन स्टेप होते हैं। तीन स्टेप में मूत्र का निर्माण होता है। पहला स्टेप होता है ग्लोमेरुलस फिल्टरेशन। ग्लोमेरुलस फिल्टरेशन का मतलब कि अभी हमने देखा ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस और वो जो फिल्टर करके अलग करता है, ऐसा एक द्रव अलग करता है, यानी कि ब्लड में से ही कुछ द्रव निकाल लेता है, उसमें से कुछ आयन निकाल लेता है और एक द्रव के समान बना देता है। यानी कि एक <clears throat> आप ऐसा कह सकते हैं एक बाल्टी, एक बाल्टी जो है कोई हम्म, पानी है, उसमें बहुत सारे आयंस मिले हुए हैं, उसमें से एक गिलास निकाल लिया और उसमें से ज़्यादा वहाँ निकाला जहाँ ज़्यादा ना आयंस थे, यानी कि नीचे से निकाला, ब्लड में नीचे बैठे हुए थे आयंस, वहाँ से निकाल लिया एक, एक ग्लास, तो इसने आयंस निकाल लिया ज़्यादा मात्रा में, तो उसे बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्टरेशन। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन का निर्माण कौन करेगा? ग्लोमेरुलर ही करेगा। अभी हमने देखा ग्लोमेरुलर कहाँ है। स्टेप टू में आएगा, स्टेप टू में नलिकीय पुनः अवशोषण, नलिकाओं में यानी कि पीसीटी और डीसीटी जो है और एचएल है हेनले लूप, तो इनके इनमें पुनः अवशोषण होगा। पुनः अवशोषण का मतलब देखिए शब्द है पुनः अवशोषण, पुनः का मतलब कि दोबारा। अगर कोई कह रहा है कि हम पुनः खाना खा लिए, मतलब उससे पहले के एक बार खाना खाया था तभी तो पुनः कह रहा है, यानी कि पुनः का मतलब होता है दोबारा। तो नलिकी में पुनः अवशोषण क्या होता है? पुनः अवशोषण का मतलब कि एक बार ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन ने, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन ने कुछ खनिज, कुछ उसमें जो पदार्थ हैं उसको अलग कर लिया है और ग्लोमेरुलर ने, और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बना दिया है। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन जो है कि बन गया है, किसने बनाया है? ग्लोमेरुलर ने बनाया है। अब उसमें से कुछ पदार्थों को जो जरूरी हैं, जैसे ग्लूकोज, सोडियम इत्यादि जो जरूरी पदार्थ हैं उसे रक्त में भेजना है, इसने गलती से निकाल लिया था ग्लोमेरुलर ने, उसे रक्त में भेजना है तो उसे बोलते हैं नलिकीय पुनः अवशोषण। स्टेप थ्री है नलिकीय स्रवण, नलिकाओं में स्रावित करके पुनः रक्त में भेज देना, या नलिकी रक्त से निकाल लेना जो जरूरी पदार्थ है। इसे देखते हैं, अभी डिटेल्स में समझाते हैं। स्टेप वन है ग्लोमेरुलर फिल्टरेशन। बोमेन कैप्सूल में पतली पतली कोशिकाओं में दाब के प्रभाव में, हमने बताया बोमेन कैप्सूल रखता है ग्लोमेरुलर कैप्सूल को एक प्लेट के रूप में, वहां पर पतली पतली रक्त को नलिकाएं होती हैं और वह रक्त नलिकाओं का जाल बनता है और वहीं पर ग्लो उसी को ग्लोमेरुलर बोलते हैं, और वहां से जब फिल्ट्रेशन होता है, अलग होता है, उसे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बोलेंगे। तो बोमेन कैप्सूल में पतली पतली रक्त नलिकाओं के दाब के प्रभाव में लगभग दाब कितना होता है? दस एम एम एच जी होता है लगभग दाब। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन का निर्माण होता है। मैंने बताया वहां से रक्त से ही बहुत सारी चीज़ों को, जैसे ग्लूकोज को, खनिज लवण को, विटामिन को, इत्यादि को, अमीनो अम्ल को, सबको अलग कर लेता है और थोड़ा जल को भी सबको अलग कर लेता है। कौन अलग करता है? ग्लोमेरुलर अलग करता है। कहाँ से अलग करता है? रक्त से, और उसी को बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, यानी कि कुछ पदार्थों को और जल को इत्यादि को अलग करके रक्त को पुनः भेज देता है। देखिए ये ये ग्लोमेरुलर है, यहाँ से जब रक्त आता है तो यहाँ से ग्लोमेरुलर जो है कुछ पदार्थों, खनिज लवण, विटामिन इत्यादि को अलग कर लेता है, जल को भी अलग कर लेता है कुछ, तो थोड़ा सा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बनता है। जो थोड़ा सा पदार्थ बनता है लिक्विड, उसे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बोलते हैं। उसमें खनिज लवण, विटामिन, जल इत्यादि सब होते हैं, और बाकी जो रक्त बचा रक्त को वापस भेज देता है इधर। तो यहाँ पर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन का निर्माण हो गया।
उसके बाद इसमें देखते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में ग्लूकोज होता है, अमीनो अम्ल होता है, विटामिन्स होता है, लवण, खनिज लवण होता है, आयंस होता है और जल होता है इत्यादि सब पाया जाता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में। देखिए ग्लूकोज, अमीनो अम्ल तो छोड़िए, विटामिन्स, खनिज लवण, आयंस और जल इत्यादि की आवश्यकता तो शरीर में है ना। और ये ग्लोमेरुलर कह रहा है कि हम अलग कर दिए, ग्लोमेरुलर ने अलग कर दिया, इसने कि ये ससुरा बहुत चूतिया है। <laughs> ग्लोमेरुलर ये रूलर है, यानी कि रूल कर रहा है और उल्टा सीधा रूल कर रहा है। अरे इन सबको अलग करने की क्या जरूरत रही, इन सबको चलो इसको तो कर लिए, यूरिया को अलग कर लिया होता है, यूरिया को भी करता है, विटामिन को अलग कर लिया, खनिज को, आयंस को, यूरिया को भी अलग करता है। यूरिया को किया तो सही है, लेकिन ग्लूकोज फ्लूकोज को जिससे हमें ऊर्जा मिलती है उसको अलग करने की क्या जरूरत पड़ेगी, नहीं करना चाहिए था, लेकिन कर दिया इसने, क्योंकि ये अलग न, अलग अलग नहीं कर पाता है, ये चयनात्मक अच्छा से चयनात्मक नहीं, चयन नहीं कर पाता है, तो सबको अलग कर लिया। उसके बाद क्या हुआ, किडनी में प्रति मिनट लगभग 1100 ml रक्त का ग्लोमेरुलस से, ग्लोमेरुलस से प्रवाहित होता है, यानी कि एक मिनट में 1100 ml, एक मिनट में 1100 ml यहाँ से, यहाँ से रक्त यहाँ आकर यहाँ पर इधर जाता है 1100 ml, और उस 1100 ml से 180 ml ग्लोमेरुलस बनता है। यहाँ से एक मिनट में 1100 ml रक्त जाता है और उस रक्त से छान कर अलग जो किया जाता है लिक्विड पदार्थ, जिसमें ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, विटामिन, खनिज लवण, जल इत्यादि होता है, उस वो एक सौ अस्सी, एक सौ पच्चीस एम एल, सॉरी, एक सौ पच्चीस एम एल ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन का निर्माण होता है एक मिनट में। ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन कहाँ चला जाएगा, यहाँ से निर्माण हुआ है तो फिर ये रक्त तो इधर चला गया, फिल्ट्रेशन कहाँ चला जाएगा, इधर चला जाएगा, यानी कि पीसीटी में जाएगा, पीसीटी के बाद एचएल में जाएगा, एचएल के बाद डीसीटी में जाएगा, फिर कलेक्टिंग डक्ट में जाएगा। तो स्टेप वन यही है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। ग्लोमेरुलर जो है रक्त से अलग कर लेता है कुछ खनिज पदार्थों को, कुछ जरूरी पदार्थों को और जल उलों को इत्यादि को, ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, विटामिन, जल इत्यादि, खनिज लवण इत्यादि को अलग कर देता है और उसे ही ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बोलते हैं। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन कौन बनाता है, ग्लोमेरुलर बनाता है। एक मिनट में वहां ग्लोमेरुलर से 1100 ml रक्त आता है और उस रक्त रक्त से 125 ml के लगभग में ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, ग्लोमेरुलर जो है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बना देता है। उसके बाद रक्त आगे बढ़ता है और ग्लोमेरुलर पीसीटी में आगे बढ़ता है। तो स्टेज सेकेंड आता है। स्टेज सेकेंड, स्टेप सेकेंड, नलिकी पुनः अवशोषण, ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन।
ग्लो ग्लोमरुल ने जो सबको फ़िल्टर कर लिया है, उसको ज़रूरी चीज़ों को पुनः रक्त में भेजना है ना तो इसी को पुनः अवशोषण बोलेंगे। नलिकाओं में होता है इसलिए नलिकी बोलेंगे। जब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन नेफ्रॉन्स के नलिकी भाग में पहुँचता है तो यहाँ पुनः अवशोषण की क्रिया होती है। पीसीटी में भी होती है, एचएल में भी होती है, एचएल मतलब हेनले लूप, और डीसीटी में भी होती है, तीनों नलिकाओं में होती है। पीसीटी में ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन के लगभग पैंसठ परसेंट भाग का पुनः अवशोषण होता है। सबसे पहले यहाँ पर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन अलग होगा तो सबसे पहले पीसीटी ही मिलेगी, पीसीटी मिलेगी, उसके बाद एचएल मिलेगी, उसके बाद डीसीटी मिलेगी। तो सबसे पहले पीसीटी ही मिलता है, तो इसलिए पीसीटी में सर, सर्वाधिक अवशोषण हो, पुनः अवशोषण हो जाता है। यानी कि पैंसठ परसेंट ग्लोमेरुलस का जितना भी ग्लोमेरुलस बना है उसका पैंसठ परसेंट अवशोषण यहीं पर हो जाता है। यहाँ से ग्लूकोज जो भी जरूरी पदार्थ है उसका अधिकांश भाग यहाँ से पुनः अवशोषण, यानी पुनः अवशोषण का मतलब रक्त में पुनः भेज दिया जाता है। अमीनो अम्ल, विटामिन्स, खनिज लवण, आयंस इत्यादि का पुनः अवशोषण होता है। इन सबको पीसीटी बोलता है ग्लोमेरुलस को, कह रहे सर तुमने इसको क्यों लग रही, तो हमारे रिश्तेदार हैं। ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, विटामिन, खनिज लवण इत्यादि, आयंस इत्यादि हमारे रिश्तेदार हैं, इनको अलग क्यों किया, इनको जाने दिया होता। तो ये ग्लोमेरुलस कहता है, कान पकड़ता है, गलती गलती हो गई, गलती हो गई। तो पीसीटी क्या करता है, भेज देता है कि जाओ जाओ, तुम लोग तो हमारे रिश्तेदार हो, तुम लोग ब्लड में जाओ, तुम लोग हमारे लिए अच्छे हो, यानी कि शरीर के लिए अच्छे हो, तुम लोग ब्लड में जाओ। तो इनको ब्लड में भेज देना ही पुनः अवशोषण कहलाता है। उसके बाद आता है पीसीटी के बाद एचएल आएगा, हेनले लूप आएगा, हेनले लूप एचएल, एचएल के अवरोही भुजा यानी कि जो नीचे आ रही है उस भुजा में पुनः अवशोषण होता है, और जबकि आरोही भुजा में पुनः अवशोषण नहीं हो, जो ऊपर आ जाता है उसमें पुनः अवशोषण नहीं होता, अवरोही भुजा में पुनः अवशोषण होता है। किसका अवशोषण होता है? इन्हीं सब का अवशोषण होता है। अधिकांश यानी कि पैंसठ परसेंट तो पीसीटी नहीं कर दिया, पैंसठ परसेंट लोगों को पीसीटी ने भेज दिया रक्त में। जो पैंतीस परसेंट बचे हुए हैं उसमें से कुछ एचएल में, एचएल भेज देगा रक्त में और कुछ डीसीटी भेज देगा, ये रक्त में भेज देते हैं। तो एचएल में, एचएल के अवरोही भुजा में पुनः अवशोषण होता है, यानी रक्त में भेजा जाता है, आरोही भुजा में नहीं होता है। उसके बाद डीसीटी आएगी, एक बार और फिगर दिखा दें, ये यहाँ से, इसके बाद ये पीसीटी है, पीसीटी में पुनः अवशोषण हुआ, उसके बाद यहाँ तक पुनः अवशोषण होगा, अवरोही भुजा है, उसके बाद ये आरोही भुजा हो जाएगी तो यहाँ पुनः अवशोषण नहीं होगा, उसके बाद ये डीसीटी आ जाएगी, यहाँ फिर डीसीटी में भी पुनः अवशोषण होता है। तो डीसीटी में हार्मोन्स निकलते हैं, एक निकलता है एडीएच हार्मोन्स, एडीएच हार्मोन्स, एक निकलता है एल्डोस्टेरॉन हार्मोन्स, और इन हार्मोन्स के प्रभाव में पुनः अवशोषण होता है। पुनः अवशोषण पीसीटी में भी होता है, हार्मोन्स के प्रभाव में नहीं होता है, एचएल में भी होता है और डीसीटी में भी होता है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किस नलिका में हार्मोन्स के प्रभाव में पुनः अवशोषण होता है, तो डीसीटी में होता है, दूरस्थ कुंडलित नलिका में होता है। हार्मोन्स कौन कौन से हैं? एडीएच हार्मोन्स और एल्डोस्टेरॉन हार्मोन्स। एडीएच मतलब एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स।
यूरेटिक, यहाँ डाई को छोड़ दिया जाए तो शब्द लिखा है यूरेटिक। यूरेटिक मतलब यूरिया, यूरिया मतलब मूत्र, और एंटी मतलब किसी चीज, कोई आदमी एंटी होता है एंटी पार्टी से तो उसकी शक्ति को कम करने की कोशिश करता है ना, तो एंटी मतलब कम करना, और डाई का मतलब होता है पुनः, डाई मतलब दोबारा या पुनः। तो इसलिए क्या करेगा, जल के पुनः अवशोषण को बढ़ाकर मूत्र के आयतन में कमी लाएगा। अगर मूत्र के आयतन में कमी लाना है तो उसमें सर्वाधिक क्या है, जल है। अभी दिखाएंगे उनसे पंचानवे परसेंट जल होता है मूत्र में, तो सर्वाधिक जल है तो जल को खींच लेगा अगर, तो मूत्र का आयतन कम हो जाएगा। तो ये क्या करता है, जल को पुनः अवशोषण कराता है, यानी कि जल को रक्त में भेज देता है। पुनः अवशोषण का यही मतलब है, जल को रक्त में भेज देता है और मूत्र का आयतन और कम कर देता है। कौन? एडीएच हार्मोन्स। कहाँ मिलता है? डीसीटी में मिलता है। उसके बाद एल्डोस्टेरोन हार्मोन्स, एल्डोस्टेरोन हार्मोन्स क्या या Na प्लस आयन के पुनः अवशोषण को बढ़ाता है, यानी कि सोडियम आयन जो है इसका पुनः अवशोषण करता है, यानी सोडियम आयन को रक्त में भेज देता है। क्यों भेजता है? क्योंकि सोडियम पोटेशियम का निर्माण होगा ना, और सोडियम पोटेशियम का निर्माण होगा तो वहां से गति बढ़ेगी। हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम में इस बात को पढ़ चुके हैं। Na प्लस के आयतन अवशोषण को बढ़ाता है, जबकि K प्लस आयन के उत्सर्जन को बढ़ाता है, यानी K प्लस आयन को बाहर करता है, यानी जो जरूरी है उसको अंदर करता है, जो जरूरी नहीं उसे बाहर कर देता है। ये तीन स्टेप थे मूत्र निर्माण के। उसके बाद मूत्र कहाँ चला जाता है? कलेक्टिंग डक्ट में चला जाता है। कलेक्टिंग डक्ट से कहाँ जाएगा? स्टेप थ्री, स्टेप थ्री में हो जाएगा। स्टेप थ्री अभी नहीं बताया था। स्टेप थ्री में नलिकीय स्रवण यानी कि ट्यूबुलर सेक्रेशन, वासा रेक्टा में उपस्थित रक्त के उत्सर्जी पदार्थ, वासा रेक्टा में उपस्थित रक्त के उत्सर्जी पदार्थ जैसे यूरिया, यूरिक अम्ल, बाइकार्बोनेट्स आयन, हिप्यूरिक अम्ल आदि को सीधे ही नेफ्रॉन्स के नलिकीय भाग में स्रावित कर दिया जाता है। स्टेप थ्री है। स्टेप वन और टू समझ गए होंगे। वन में क्या होता है? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन का निर्माण होता है स्टेप वन में। स्टेप टू में ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में जरू, जरू, जरूरी पदार्थ जो है उन्हें रक्त में पुनः भेजा भेजा जाता है। स्टेप थ्री में क्या होता है कि किधर गया फिगर, किधर गया? स्टेप थ्री में है ये जो है वासा रेक्टा, ये वासा रेक्टा जो है इसमें से रक्त में जो कुछ भी जरूरी पदार्थ बचे हैं, जो जरूरी नहीं, जो हानिकारक पदार्थ बचे हैं, उसको सीधे नलिका में भेज दिया जाता है, स्रावित कर दिया जाता है। और नलिका में जो जरूरी पदार्थ बचे हैं उसे स्रावित कर दिया जाता है इसमें वासा रेक्टा में। वासा रेक्टा क्या है? जहाँ पर ब्लड को सर्कुलेट कर रहा है, तो वहाँ पर वासा रेक्टा में भेज दिया जाता है। जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ रहे थे तो देखे थे कि ब्लड से ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड चला जाता है कुपिका में और कुपिका से ऑक्सीजन चला जाता है ब्लड में। किस प्रकार से जाता है? सेक्रेशन के द्वारा ही जाता है, श्रवण के द्वारा ही जाता है। तो उसी प्रकार से जिस प्रकार से वो जाता है, आप पीछे जाकर देख सकते हैं, उसी प्रकार से उसी क्रिया से यहाँ से वासा रेक्टा से जो है इसमें नलिका में और नलिका से वासा रेक्टा में, यानी कि रक्त में जो जरूरी पदार्थ, रक्त कहाँ बह रहा है? वासा रेक्टा में बह रहा है। तो रक्त में जो जरूरी जो हानिकारक पदार्थ है वो चला जाएगा इस नलिका में, और नलिका में जो जरूरी पदार्थ है जो अभी भी बचा हुआ है तो उसे रक्त में भेजना है तो रक्त में ही भेज देगा। तो यहाँ से ये स्टेप थ्री में ये होगा। तो स्टेप तीनों कंप्लीट हो गए। स्टेप तीनों को जब कंप्लीट हो गए, मूत्र का निर्माण हो गया। मूत्र निर्माण में तीनों चरणों के पूरा होने पर संग्राहक नलिका कलेक्टिंग डक्ट उपस्थित तरल पदार्थ को मूत्रवाहिनी के द्वारा मूत्राशय में पहुंचा देती है। हमने देखा तो मूत्रवाहिनी के बाद मूत्राशय यानी कि ब्लैडर्स में पहुंचा देगी। मूत्र का संगठन में यूरो को पहले सबसे पहले पूछा जाता है कि मूत्र में जो हल्का पीलापन होता है वो क्यों होता है, तो यूरोक्रोम पिगमेंट के कारण होता है। हमने देखा था डाइजेस्टिव सिस्टम में कि डाइजेस्टिव सिस्टम में मल का जो पीला रंग होता है वो किस कारण होता है, तो बिलीरुबिन पिगमेंट के कारण होता है। दो वहां से लीवर दो पिगमेंट बनाता था, बिलीरुबिन बिलीवर्डिन। बिलीवर्डिन हरे रंग का होता था, इसी कारण बिलीवर्डिन हरे रंग का होता था, इसी कारण वहां से बाइल जूस का रंग हरा होता था। और बिलीरुबिन जो है वो पीले रंग का होता है, इसी कारण पीलिया हो जाती थी और बिलीरुबिन के कारण ही मल का रंग पीला होता था। लेकिन यहाँ मूत्र का रंग पीला किस कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण। आप ध्यान देंगे वहाँ बिलीरुबिन है या यूरोक्रोम है। यूरो का मतलब है यूरिया, यूरो शब्द आया इसमें तो यूरो का मतलब है यूरिया, और यूरिया किसे बोलेंगे? मूत्र को यूरिया बोलते हैं। तो यूरोक्रोम पिगमेंट के कारण इसका रंग हल्का पीला होता है। इसकी पीएच 6.0 होती है, यानी कि अम्लीय प्रकार का है। मूत्र का संगठन में पंचानवे परसेंट जल होता है, हमने बताया अभी पंचानवे परसेंट जल था, ढाई परसेंट यूरिया होता है। हम लोग यूरिया का ही उत्सर्जन करते हैं क्योंकि यूरिकोटेलिक है ना, हम लोग पहले ही बता चुके हैं यूरिकोटेलिक हम लोग है, तो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं तो ढाई परसेंट यूरिया होता है। और जो ढाई परसेंट बचा उसमें कुछ अमोनिया, कुछ यूरिक अम्ल, थोड़ा बहुत यूरिक अम्ल, हम लोग यूरिकोटेलिक नहीं है लेकिन थोड़ा बहुत यूरिक अम्ल आता है, अमोनिया, यूरिक अम्ल, creatine, sodium, potassium, calcium, magnesium, chlorine, sulphate, phosphate इत्यादि एवं खनिज लवण इत्यादि जो कुछ भी है वो ढाई परसेंट में सब सम्मिलित है। पंचानवे परसेंट जल, पच्चीस परसेंट सॉरी ढाई परसेंट यूरिया और ढाई परसेंट में बाकी सब कुछ। यह है मूत्र का संगठन। अब किडनी के कार्य देख लेते हैं। किडनी के कार्य क्या क्या है? मूत्र का निर्माण कैसे हुआ समझ गए होंगे। मूत्र का निर्माण कौन करता है? नेफ्रॉन्स करता है, क्योंकि किडनी की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई नेफ्रॉन्स ही है।
यह हमारे शरीर में अतिरिक्त जल को उत्सर्जित करता है। जो अतिरिक्त जल होता है उससे उसको बाहर करते, उत्सर्जित कर देता है मूत्र के रूप में, इसलिए परा, जिसके कारण से परासरण, शरीर का परासरण नियमित होता, नियमित होता है। किडनी के आयनों, अम्ल एवं क्षारीय पदार्थों को उत्सर्जन के द्वारा संतुलित पीएच को संतुलित करता है, उत्सर्जन करता है इनको, और जिससे पीएच संतुलित होता है। या अम, अमोनिया, यूरिया, यूरिक अम्ल जैसे हानिकारक नाइट्रोजन अपशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जित करता है, अलग करता है। कौन? किडनी। हम लोग यूरिकोटेलिक हैं, हाँ सॉरी, हम लोग यहाँ, हम लोग यूरिकोटेलिक हैं तो हमारे से यूरिया उत्सर्जित होता है। जो अमोनोटेलिक है उनसे अमोनिया का उत्सर्जन करता है किडनी। जो जो यूरिकोटेलिक हैं उनसे यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करता है, और हम लोग यूरियोटेलिक हैं तो हम लोगों से यूरिया का उत्सर्जन करता है। तो अमोनिया, यूरिया, यूरिक अम्ल इत्यादि का उत्सर्जन करता है वृक्क। नेफ्रॉन्स में विभिन्न लवणों का चयनात्मक पुनः अवशोषण होने से, अभी हम लोगों ने देखा नेफ्रॉन्स की संरचना, मूत्र का निर्माण कैसे होता है, क्या होता है, विभिन्न लवणों का चयनात्मक पुनः अवशोषण होता है, यानी कि डीसीटी, एचएल और पीसीटी क्या करती है, पुनः अवशोषण करती है, यानी कि रक्त में पुनः भेजती है। पुनः अवशोषण होने से रक्त में लवणों की मात्रा संतुलित की जाती है। जैसे नेफ्रॉन्स के डीसीटी पर एल्डोस्टेरॉन के प्रभाव में Na प्लस आयनों का पुनः अवशोषण बढ़ जाता है, अभी इसका हमने समझाया था। जब लवणों का चयनात्मक अवशोषण होता है तो रक्त में Na प्लस आयन की वृद्धि होने से रक्तदाब बीपी कंट्रोल होता है। Na प्लस आयनों की वृद्धि होने से रक्त में बीपी कंट्रोल होता है, क्योंकि सोडियम पोटेशियम पंप का निर्माण होता है, और सोडियम पोटेशियम पंप क्या है, सर्कुलेटरी सिस्टम में आपको मिलेगा। इसके द्वारा दवाओं, एल्कोहल, उपापचयी क्रियाओं इत्यादि के दौरान निर्मित कुछ हानिकारक पदार्थों का उत्सर्जन किया कर। आप कोई दवा खाएंगे तो उसमें से कुछ अगर हानिकारक पदार्थ हैं तो किडनी उसे अलग कर देगी, मूत्र के साथ अलग कर देगी। आप दारू पिएंगे तो उसमें भी जो दारू पिएंगे तो उसमें भी जो हानिकारक पदार्थ है, जो जरूरी पदार्थ है उसे रख लेगी, जो हानिकारक पदार्थ है वो किडनी अलग कर देती है। शरीर के आंतरिक वातावरण को एक समान बनाए रखने का कार्य करती है, जिसे समस्थिति का होम्योस्टेसिस कहते हैं। शरीर के आंतरिक वातावरण को कैसे बड़ा बनाए रखती है, लवणों को अंदर और बाहर करके, जो जरूरी लवण है उसको ब्लड में पुनः अवशोषण कराती है, जो खराब लवण है उसे बाहर कर देती है, जिससे शरीर का वातावरण, आंतरिक वातावरण समस्थितिक रहता है। जब हमारे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने लगती है तो किडनी से इरिथ्रोपोएटिन हार्मोन्स का स्रावण होता है। ऑक्सीजन की अगर मात्रा कम होती है तो ऑक्सीजन का परिवहन कौन करेगा, कौन करता है, ऑक्सीजन का परिवहन ब्लड करता है, और ब्लड में ही आरबी, ब्लड में भी आरबीसी करती है। हम लोग रेस्पिरेटरी सिस्टम में पढ़ चुके हैं इस बात को कि ऑक्सीजन का परिवहन पुलपिका से उठाती है ब्लड, और ब्लड में भी कौन उठाता है, आरबीसी उठाती है, क्योंकि ब्लड में आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स होती है। और आरबीसी को हम जानते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ चुके हैं, आरबीसी को इरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं। इरिथ्रोसाइट्स, इरिथ्रो का मतलब यहाँ पर क्या होगा, आरबीसी, आरबीसी मतलब ब्लड, रक्त। पोएटिन, हम कई बार बता चुके हैं आपको कि जहां भी शब्द पोएसिस देखें, पोएसिस तो उसका अर्थ होता है किसी चीज का निर्माण करना। तो यहाँ शब्द पोएसिस तो नहीं है, पोएटिन है। पोएसिस का मतलब होता है किसी चीज का निर्माण करना। तो और हम ये भी बता चुके हैं कई बार कि जहां इन प्रत्यय लगा हो, जहां प्रत्यय लगा हो इन, वहां पर हार्मोन्स होगा वो। मतलब हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है, लेकिन नाइन्टी नाइन्टी एट परसेंट केसेज में ऐसा ही होता है कि जहां पर इन प्रत्यय लगा हो वो हार्मोन्स होता है। तो हार्मोन्स है, ये हार्मोन्स है तो इन प्रत्यय लगाना जरूरी है। तो पोएटिन, पोएसिस जो है, पोएसिस का निर्माण मतलब होता है निर्माण करना, तो पोएसिस में इन प्रत्यय लगाएंगे तो पोएटिन बनाएंगे इसको। तो इरिथ्रोपोएटिन का क्या निर्माण मतलब हुआ, इरिथ्रो मतलब आरबीसी यानी कि ब्लड, पोएटिन पोएसिस से बना है, तीन हार्मोन्स के लिए लगा है। तो यहाँ से क्या, ये क्या करेगा, आरबीसी का निर्माण करेगा यानी कि ब्लड का निर्माण करेगा। और सर्कुलेटरी सिस्टम, स्केलेटल सिस्टम में पढ़ चुके हैं ब्लड का निर्माण कहाँ होता है, अस्थि मज्जा में। अस्थि मज्जा में भी लाल अस्थि मज्जा में होता है। तो लाल अस्थि, ये हार्मोन्स क्या करेगा, लाल अस्थि मज्जा में पहुंच जाएगा और पहुंचकर आरबीसी के उत्पादन को बढ़ाता है। और आज जब आरबीसी अधिक मात्रा में बनेगी तो अधिक मात्रा में ऑक्सीजन का परिवहन होगा, तो ऑक्सीजन की कमी दूर हो जाएगी। किडनी एक मिश्रित ग्रंथि के रूप में भी कार्य करती है, जिसके द्वारा इरिथ्रोपोएटिन, रेनिन इत्यादि हार्मोन्स का स्रावण किया जाता है। रेनिन एक हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, वो रेनिन था, ये रेनिन है, अलग है। एक चीज आपको दिखा बता दें, आप लोग सुने होंगे शुगर किसी को हो जाता है, और शुगर कैसे होता है? शुगर भी होने का यही कारण है, शुगर भी होने का यही कारण है। देखिए यहां से ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन जब बन रहा है, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन में बहुत सारे खनिज पाए जाते हैं, बहुत सारे खनिज, उसमें से ग्लूकोज भी पाया जाता है। और ये ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन पीसीटी में जाता है, पुनः पीसीटी में पुनः अवशोषण करा लेता है। ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन में अमीनो अम्ल, विटामिन, खनिज लवण, आयंस इत्यादि, ग्लूकोज भी मिलता है। तो ग्लूकोज आप जानते हैं, ग्लूकोज जो है कि इसी से ऊर्जा मिलती है। ग्लूकोज को, को ऑक्सीजन के द्वारा जलाया जाता है तो ऊर्जा मिलती है। हम लोग पीछे पड़ चुके हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम में। तो ग्लूकोज जरूरी है हमारे शरीर के लिए, और ग्लूकोज हमारा भोजन है। अगर ग्लूकोज का पुनः अवशोषण कौन करेगा, पीसीटी, एचएल और डीसीटी, ये मिलकर ग्लूकोज को अंदर भेजेगी रक्त में। और गलती से अगर ग्लूकोज के अंदर नहीं भेज पाई तो ये ग्लूकोज जरूरी पदार्थ जो ग्लूकोज है वो चला जाएगा मूत्र के साथ बाहर निकल जाएगा। और इस प्रक्रिया को हम लोग, इस प्रक्रिया को हम लोग शुगर बोलते हैं, शुगर। इसके बारे में डिटेल्स, डिटेल्स में एक छोटा सा वीडियो डाल देंगे पाँच सात मिनट का, क्योंकि बस थोड़ा सा प्रारूप बताएं तो यही होता है प्रक्रिया प्रारूप में, लेकिन डिटेल्स में एक छोटा सा वीडियो डालेंगे। अभी के लिए इतना ही, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, धन्यवाद।